नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel money of digital news MDN पर। दोस्तों बात करने वाले हैं salasar techno engineering limited stock के बारे में। सो गाइस, इस स्टॉक में एक बार फिर से आज बड़ी गिरावट नज़र आई है। तो फिलहाल गिरावट के पीछे का रीज़न क्या होगा वो भी जानने वाले हैं और साथ ही साथ दोस्तों कंपनी के जो रिजल्ट्स है वो 30 मई को आने वाले हैं। तो रिजल्ट के पहले दोस्तों कितनी गिरावट होगी और कितनी तेज़ी, तो उस चीज़ पर भी चर्चा करने वाले हैं। और अभी के टाइम दोस्तों इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, तो उस चीज़ पर काफ़ी कमेंट रहने वाले हैं। प्राइस के रूप में अगर बात की जाए तो 20 रुपये 45 पैसे पर आज की क्लोजिंग रहने वाली है। साथ ही साथ अगर हम डिस्कशन अगर करें इस प्राइस के तौर पर तो दोस्तों लास्ट 5 सेशन में इस स्टॉक की एक बड़ी गिरावट नजर आई है। 22 रुपये 40 पैसे से इस स्टॉक में गिरावट बढ़कर 20 रुपये 15 पैसे तक आज के मार्केट पे देखने को नजर आई है। तो इस प्राइस पॉइंट पे इस स्टॉक पे काफ़ी गिरावट ज़्यादा रहने वाली है, क्योंकि लगातार इस स्टॉक पे दोस्तों अगर सीधे बात की जाए तो ऑपरेटर्स का जो ट्रैप है वो कहीं ना कहीं काफ़ी हद तक एक्टिव नज़र आ रहा है, क्योंकि लगातार मार्केट में दोस्तों कुछ समय की अपर सर्किट नज़र आती है और उसके बाद डाउनफॉल कंटिन्यूसली देखने को नज़र आ रहा है। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं दोस्तों ऑपरेटर्स के ट्रैप की वजह से ही देखने को नज़र आ रही है, क्योंकि कंपनी का दोस्तों डेटाबेस अभी के टाइम काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है, उसके बावजूद इस स्टॉक पर लगातार डाउनफॉल नज़र आ रहा है। तो कहीं ना कहीं एक्टिव जो है ऑपरेटर्स रहने वाले हैं। उसी के साथ साथ अगर हम बात करें दोस्तों लगातार इस स्टॉक के प्राइस पॉइंट के तौर पर, तो लास्ट एक महीने का जो प्राइस पॉइंट लोअर सर्किट पर बात की जाए तो 19 रुपये से बढ़कर जो इंक्रीज हुआ लास्ट 5 सेशन के अंदर जो 21 रुपये 5 पैसे तक। तो इसी तो तौर तरीके पर दोस्तों मार्केट का जो लोअर सर्किट है वो काफ़ी ज़्यादा रहा है। तो अभी दोस्तों इस सिचुएशन में अगर हम बात करें तो दोस्तों अभी जो है पैनिक वाली सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रही है। तो अभी दोस्तों पैनिक ना हो, ये चीज़ मैं अभी टाइम आप लोग को क्लियर कर दूं कि फिलहाल अभी हमें दोस्तों पैनिक वाली सिचुएशन में जाने की आवश्यकता है नहीं, क्योंकि अगर इस टाइम अगर पैनिक सिचुएशन में जाते हैं तो दोस्तों कंपनी का रिजल्ट हम लोगों को 30 मई को देखने को मिलने वाला है। आज 28 मई ऑलरेडी हो चुकी है, तो जल्द ही रिजल्ट नजर आएगा। तो दोस्तों कंपनी जो है इस रिजल्ट के अंदर दोस्तों डिविडेंड पर विचार अगर कर देती है कहीं ना कहीं, तो फिर शेयर होल्डर्स के लिए दोस्तों एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी जो है वो नजर आ सकती है और एक अच्छा लगातार रिटर्न गेन करने का जो मौका है वो देखने को मिल सकता है। क्योंकि दोस्तों लास्ट टाइम जो रिजल्ट Q3 का जारी हुआ था तो उसके अंदर भी कंपनी ने 4.1 के अनुपात से दोस्तों जो बोनस था वो पे आउट किया था। तो कहीं ना कहीं शेयर होल्डर्स का जो ट्रस्ट था स्ट्रॉन्ग कायम हुआ था और लगातार जो जबरदस्ती स्ट्रोक की वो भी हमें नजर आई थी। तो फिलहाल हमें पेशेंस बनाना काफ़ी ज़्यादा कंपलसरी हो चुका है। साथ ही साथ हम बात करें कंपनी का लास्ट 6 महीने के तौर पर, तो लास्ट 6 महीने में कंपनी का जो रिटर्न देखने को मिलेगा वो नजर आएगा दोस्तों काफ़ी स्ट्रॉन्ग, 101% का रिटर्न नजर आएगा इस गिरावट के बावजूद। लंबी गिरावट ऑलरेडी हो चुकी है दोस्तों, कमबैक मार्केट का काफ़ी जल्द नजर आएगा, क्योंकि RSI indicator पर दोस्तों मार्केट ओवरसोल्ड जोन पर दोस्तों कंपनी कारोबार करती हुई नजर आ रही है। तो इस वजह से अब मार्केट का दोस्तों रिवर्सल काफ़ी जल्द नजर आने वाला है, तो पेशेंस बनाए रखें। फिलहाल आगे बढ़ने से पहले बता दो, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन नोटिफिकेशन और फिर से सेलेक्ट कर लेना।
अब फिलहाल दोस्तों कंपनी के चार्ट पैटर्न पर अगर हम सीधे डिस्कशन अगर करें तो मार्केट का जो डाउनफॉल है वो कहीं ना कहीं लंबे वक्त से नजर आया है। अब लगातार कंपनी का दोस्तों जो RSI indicator था उस पर भी काफ़ी ज़्यादा जो है लगातार जो नेगेटिव सिग्नल थे वो नज़र आ रहे थे। पर अभी के टाइम वर्तमान जो देखने को मिल रहा है कि किस प्रकार का दोस्तों चार्ट पैटर्न नज़र आ रहा है, तो अभी के टाइम RSI indicator पर जो मार्केट यहाँ पे जो कारोबार कर रहा है तो वो 45.89% लगभग 46 अंकों पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। तो अभी दोस्तों मार्केट नॉर्मल कारोबार कर रहा है। पर दोस्तों अगर मार्केट में पिछले टाइम जो डाउनफॉल नजर आया था, ओवरसोल्ड जोन पर मार्केट जब क्रॉस किया था तब मार्केट की वापस जो रैली थी वो इंक्रीज हुई थी और मार्केट पे सर्किट नजर आया था। तो वो चीज़ दोस्तों एक ऑपरेटर्स के ट्रैप की वजह से नजर आई थी। पर कंपनी का दोस्तों फाइनेंशियल जो डेटा है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, टेक्निकली और फंडामेंटली दोनों सेगमेंट में कंपनी की दोस्तों जो इन्वेस्टमेंट है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो इस वजह से दोस्तों अभी के लिए कहीं ना कहीं जो है आगे चलकर कंपनी का जो स्ट्रॉन्ग कमबैक है वो पॉजिटिव नजर आ सकता है और हमें एक अच्छा खासा रिटर्न देखने को नजर आ सकता है। तो इस वजह से दोस्तों मैं आप लोगों को यही चीज़ गाइड कर रहा हूं कि फिलहाल अभी हमें दोस्तों जो है पेशेंस अगर हम बनाते हैं होल्डिंग के साथ तो कहीं ना कहीं मार्केट का जो प्रॉफिट है वो इंक्रीज होगा। क्योंकि दोस्तों जो वर्तमान में दोस्तों स्टॉक मार्केट की जो सिचुएशन है वो ये देखने को मिल रहा है कि इलेक्शन की वजह से दोस्तों डाउनफॉल टोटल नजर आ रहा है और इलेक्शन के दोस्तों खत्म होने तक दोस्तों मार्केट का दोस्तों इसी प्रकार का हाल बेहाल रहने वाला है। तो दोस्तों अभी के टाइम इलेक्शन की वजह से लो प्राइस पे जो एंटर करने वाले हैं तो उनके लिए तो एक गोल्डन चांस के रूप में नजर आ रहा है। पर ऑलरेडी दोस्तों जो ओल्ड जो इन्वेस्टर हैं तो उनके लिए दोस्तों एक कहीं ना कहीं समस्या देखने को मिल रही है कि उनका दोस्तों एक बड़ा या लॉस चल रहा है, बड़ा लॉस हो रहा है। तो इस वजह से वो चीज़ काफ़ी ज़्यादा पैनिक वाली नजर आ रही है। तो दोस्तों अभी के टाइम लो प्राइस पे एक अच्छा मौका भी देखने को मिल रहा है, तो एक अच्छा लॉस भी देखने को शेयर होल्डर्स का लंबे वक्त से देखने को नजर आ रहा है। पर जब तक कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट नहीं आ जाते तब तक दोस्तों कंपनी का रिकवर होना नामुमकिन है, ऑपरेटर्स का जो ट्रैप है वो खत्म होना नामुमकिन है। साथ ही साथ दोस्तों जो लगातार जो इस स्टॉक का जो उतार चढ़ाव है तो भी वो उसी टाइम खत्म होने वाला है। फिलहाल आपकी नज़र में इस स्टॉक की और कोई बेसिक जानकारी हो कमेंट सेक्शन में जरूर से बता देना। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय Shri Krishna. Thanks for watching.